ओम शांति। आज आपका अट्ठानबे दिन का वरदान। आज इस ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा हमें व्यर्थ की चेकिंग कराने के लिए कहते हैं, क्योंकि हम अपने जीवन काल में वैसे ज्ञान में हो चाहे ना ज्ञान में हो, लेकिन व्यर्थ संकल्पों से हर कोई जूझता ही है। तो ये व्यर्थ संकल्प हमारी कहीं ना कहीं हमारी जो खुशी है, सुख है और शांति को ख़त्म कर देते हैं। और स्पेशली जब हम परमात्मा के ज्ञान में आते हैं, ब्रह्मा कुमारी ज्वाइन करते हैं, सेवन डेज का कोर्स करते हैं और पहचानते कि मैं कौन हूँ, मेरा अस्तित्व क्या है, मैंने कितने जन्म लिए, कब मैं इस धरती पर आई आत्मा, मेरा दिव्य स्वरूप क्या था, परमात्मा ने मुझे कैसे रचा था और मैंने कैसे सारे अपना सुख, शांति, खुशी, प्रेम, आनंद को खो दिया जन्म लेते लेते। और मैं आत्मा आखिर में आकर के थक करके भक्ति करते करते सारी सूझबूझ खो करके और परमात्मा को भी भूल गई, अपने आप को भी भूल गई। तो जब ये सारा ज्ञान मिलता है तब जाकर के भी कभी-कभी हमारे अंदर व्यर्थ संकल्प चलते हैं। तो उन संकल्पों को पहचानना बहुत ज़रूरी है। चलें उनको पहचानें। बाबा कहते क्या हैं आज? व्यर्थ की लीकेज को समाप्त कर, व्यर्थ की लीकेज को समाप्त कर समर्थ बनने वाले कम खर्च बाला नशीन भवा। व्यर्थ की लीकेज क्या है और हम कैसे समर्थ मतलब केपेबल बन करके अपने कम खर्च करें। हर चीज़ का खर्चा अगर कम किया जाता है तो बोलते हैं तरक्की होती है। तो इसी तरीके से परमात्मा चाहते हैं कि हम अपने संकल्पों को भी कम खर्च करें, तब जाकर के हम बाला नशीन भवा, कम खर्च बाला नशीन मतलब कि आप फायदेमंद बनेंगे। तो बाबा का विस्तार में देखें, कहते क्या हैं, संगम युग पर बाप दादा द्वारा जो भी खजाने मिले हैं, अब बाप दादा खजाने कौन से देते हैं? सुख, शांति, प्रेम, आनंद, खुशी, ये सारे खजाने मिले हुए हैं और इनको खजानों को कैसे हम बचा के रखें उसका ज्ञान मिला हुआ है। क्या सोचें किस परिस्थिति में, क्या ना सोचें, कैसे देखें, कैसे किसी सिचुएशन को फेस करें, कैसे किसी व्यक्ति के बिहेवियर को फेस करें, उसके बर्ताव को हम परखें और अपने आप को कैसे स्टेबल रखें, ये सारा ज्ञान हम ब्रह्म कुमारी में हम पाते हैं। लेकिन उसको अगर यूज करें, शांति बनाई, खुशी बनाई और थोड़ी देर में हमने गवा दी तो वो लीकेज हो जाता है। और वो कारण क्या होता है? व्यर्थ संकल्प। तो बाबा कहते हैं संगम युग पर बाप दादा द्वारा जो भी खजाने मिले हैं उन सर्व खजानों को व्यर्थ जाने से बचाओ। हम सुख मिला, शांति मिली, मेडिटेशन करी हमने, अच्छे सोच सोची हमने, अच्छे कर्म किए हमने, किसी की सेवा करी और खुद ही उसके बाद में व्यर्थ संकल्प करने शुरू हो गए तो हम गिर जाते हैं। यहाँ कमाई करी एक तरफ और यहाँ एक तरफ क्या हो गया, सब कुछ ड्रेन आउट हो गया, गवा दिया।
बाबा कहते हैं, व्यर्थ से बचाव करना अर्थात समर्थ बनना। देखा जाए तो हम जैसे कहते हैं ना, ज़्यादा ना खरीदो, ज़्यादा ना वेस्टेज करो, बेकार चीज़ों में अपना धन मत लगाओ, जितनी ज़रूरत है उतना ही हम इस्तेमाल करें। उसी प्रकार यहाँ भी हमारे संकल्प, हम ब्राह्मणों के संकल्प कहीं ना कहीं खिंच जाते हैं, या तो दुनियावी चीज़ों में, दुनियावी बातों में, नेगेटिव चीज़ों में, नेगेटिविटी ढूंढना किसी में किसी में खोट ढूंढना, किसी में अच्छाई ढूंढना, किसी के लगाव में आना, किसी के प्रभाव में आना, किसी से प्रभावित होना या बुरा प्रभाव या अच्छा प्रभाव, तो ये सारी चीज़ें हमें खींचती हैं। कभी कभी तो आजकल मोबाइल फ़ोन के अंदर लगे रहना दिन भर, टीवी पर लगे रहना दिन भर, ये भी हम ब्राह्मणों के लिए व्यर्थ बन जाता है, क्योंकि उस पर कोई भी पवित्रता की चीज़ है ही नहीं आज। आप जो भी खोल लीजिए, चाहे आज की मूवीज़ देखिए, चाहे आज की सीरियल्स देखिए, उनकी सबकी क्वालिटी बिल्कुल एकदम तमो प्रधान, मतलब विकारी, जहाँ पर सिर्फ गाली गलौज, जहाँ पे अश्लीलता, ये सब कुछ दिखाया जा रहा है। आप खुद ही समझते होंगे कितना पुराना ज़माने का जो व्यक्त, जो समय था, उस समय व्यक्ति किस प्रकार के संकल्प, बोल, जो डायलॉग्स भी होते थे, कैसे करते थे। तो ये भी सारी चीज़ें आज हम ब्राह्मणों के लिए बहुत मुश्किल खड़ा कर रही हैं, अपवित्र बातें। तो बाबा कहते हैं, जहां समर्थी है वहां व्यर्थ जाए, यह हो नहीं सकता। जहां पर जो केपेबल है, समर्थी है, वो कभी भी व्यर्थ में कभी भी कोई चीज को वेस्ट नहीं करेगा, वो इन खजानों को संभाल के रखेगा और लीकेज होने नहीं देगा। ये हो नहीं सकता। अगर व्यर्थ की लीकेज है तो कितना भी पुरुषार्थ करो, अगर व्यर्थ में जा रहे हो, व्यर्थ बातों में, व्यर्थ चीजों में अगर आपका पूरा दिन जाता है, तो आप जितना भी पुरुषार्थ करें, आप जितना मेडिटेशन करें, आप आप जितना भी मुरली पढ़ लें, आप जितने भी अच्छी अच्छी चीजें सुन लें, लेकिन थोड़ा सा भरा, थोड़ी सी कमाई करी और उसको फटाफट आपने कहीं गवा दिया, उसको कहीं निकाल दिया, आपने पवित्र पानी में अपवित्र पानी मिला दिया, मतलब पवित्र ज्ञान में अपवित्र ज्ञान को मिला दिया। आपने मेडिटेशन करी, मुरली पढ़ी, लेकिन अचानक से आपने क्या किया, टीवी देखा, व्यर्थ चीजें देखी, मूवीज देखी, वायलेंट चीजें देखी, और आपने क्या किया, अपने पवित्र ज्ञान में, अमृत में आपने विष मिलाना शुरू कर दिया। तो कितना भी पुरुषार्थ करो, बाबा कहते हैं मेहनत करो, लेकिन शक्तिशाली बन नहीं सकते। क्यों? ड्रेनेज हो रहा है, लीकेज हो रहा है, मिक्सचर हो रहा है, मिश्रण हो रहा है आपका। तो ये जो मिक्सचर, ये मिश्रण जो हो रहा है, इसको रोकना है हमें। इसलिए लीकेज को चेक कर समाप्त करो तो व्यर्थ से समर्थ हो जाएंगे। तो ये लीकेज कहाँ हो रहा है, कहाँ मेरी बुद्धि जा रही है, किन के बारे में सोच रही हूँ या सोच रहा हूं मैं, किन के बारे में बुरा सोचना, किन के बारे में पर चिंतन करना, पर दर्शन करना, औरों का दर्शन करना, वो ऐसा, वो वैसी, वो उसने ये बोला, वो बोला, ऐसे नहीं होना, वैसे नहीं होना, ये लोग आज के ऐसे हैं, आज की दुनिया इतनी ऐसी हो गई है। हर चीज़ में नेगेटिविटी ढूंढना भी हमारी लीकेज कराता है। परमात्मा ने तो हमें ज्ञान दिया कि कलयुग चल रहा है, लेकिन हमें कलयुग में भी अच्छाई को ढूंढना, उसको कहते हैं कमल पुष्प समान रहना। तो बुराइयों में अच्छाई ढूंढना, कंकड़ में मोती ढूंढना, ये हम ब्राह्मणों का या हम आत्माओं का काम है। तो परमात्मा इसलिए हमें ये ज्ञान देते हैं ताकि हम व्यर्थ की तरफ हमारा जितना लंबी संकल्पों की ट्रेन बनती जाएगी उतना लीकेज होता जाएगा। तो हमें समर्थ करना है, तो उसके लिए क्या करना है? एक उपाय, मैं आत्मा अपने मन बुद्धि को सच्ची बातों में लगाऊं, झूठी बातों में ना लगाऊं। तो अपने आप से बात करना कि देखो आत्मा, अब ये व्यर्थ बातों में मत जाओ, इन बुरी बातों के ऊपर ध्यान मत दो, लीकेज स्टार्ट हो रहा है आपका। तो अपने आप से बातें करना, अंदर अंदर अपनी सेल्फ काउंसलिंग करना बहुत जरूरी है, मेडिटेशन और मुरली के साथ में, इस ज्ञान के साथ में। तो आप इस चीज को बढ़ाएं, अपने आप से बातें करें, अपने आप को समझाएं कि ये ना करो, क्योंकि आत्मा ही अपना दोस्त है और आत्मा ही अपना दुश्मन है। मतलब हमारा मन ही हमारा दोस्त, हमारा मन ही हमारा दुश्मन। तो मन को बच्चा समझ करके समझाना ही भी हमारा कर्तव्य है। वो आत्मा ही अपने मन को समझा सकती है, है ना। छोटी छोटी चीजों में जैसे ये ना पहनो वो पहनो, ये डिसीजन भी तो आत्मा ही करती है ना। ये ना खाओ वो ना खाओ, रोक लो अपने आप को, ये आत्मा ही करती है, रोकती है। तो उसी तरीके से जब हम खाने पीने पहनने की चीजों में रोक सकते हैं, तो क्या हम अपने सोचने को भी नहीं रोक सकते क्या? सोचिएगा जरा इसके बारे में। इसके साथ आज तक आपका दिन शुभ हो, शक्तिशाली बने रहें और आप सेफ रहें। ओम शांति।